हेलो स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं ज्यामितीय आकृतियों में समरूपता के अंतर्गत प्रमेय क्रमांक आठ। मैं हूं Parmanand Patel, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN PATEL CLASSES पर। यदि आप नाइन्थ और टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं और मैथ्स का हर चैप्टर का क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो आइए देखते हैं प्रमेय क्रमांक आठ। यदि किसी समकोण त्रिभुज के समकोण वाले शीर्ष से कर्ण पर लंब डाला जाए तो इस लंब के दोनों ओर बने त्रिभुज संपूर्ण त्रिभुज के समरूप होते हैं तथा परस्पर समरूप होते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर जो है कंफ्यूजन टाइप का लगता है। यहाँ पर बोला गया है कि यदि किसी समकोण त्रिभुज के, तो सबसे पहले तो एक समकोण त्रिभुज बना देते हैं। ये हो जाएगा आपका एक समकोण त्रिभुज। त्रिभुज को नाम दे देते हैं ए बी सी, और यहाँ पर ये समकोण त्रिभुज कौन सा है, आ, समकोण कौन सा है, कोण बी। तो यदि किसी समकोण त्रिभुज के समकोण वाले शीर्ष से, ये जो है समकोण वाला शीर्ष है, से कर्ण पर लंब डाला जाए तो ये समकोण वाला शीर्ष है और ये है कर्ण। तो यदि हम यहां से जो है कर्ण में लंब डाल देते हैं तो ये भी 90 डिग्री बन जाएगा, ये बी डी, तो इधर तो 90 डिग्री बनेगा ही, इस तरफ भी 90 डिग्री बनेगा। लंब डाला जाए तो ये इतना जो है हमको ज्ञात है के अंतर्गत जो है लिखना है। तो यहां पर हम लिख देते हैं ज्ञात है। क्या ज्ञात है? समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर नब्बे अंश। ये एक समकोण त्रिभुज दिया गया है जिसमें ये कोण बी जो है नब्बे अंश का है। और क्या किया गया है, बी डी लंब खींचा गया है ए सी में, लिख देते हैं तथा बी डी लंब ए सी। इतना जो है हमको ज्ञात है। अब आगे जो पढ़ेंगे तो इस लंब के दोनों ओर बने त्रिभुज, ये लंब है तो लंब के दोनों ओर बोलने से एक इधर त्रिभुज बन रहा है ए बी डी और एक इधर बन रहा है बी सी डी। ये दोनों त्रिभुज जो है संपूर्ण त्रिभुज के, संपूर्ण त्रिभुज मतलब त्रिभुज ए बी सी के समरूप होते हैं, यानी कि त्रिभुज ए बी डी ये मूल त्रिभुज के समरूप और बी सी डी ये भी मूल त्रिभुज के समरूप होंगे। मतलब ये छोटा वाला त्रिभुज इस बड़े त्रिभुज के समरूप और ये छोटा वाला त्रिभुज इस बड़े त्रिभुज के कैसा होगा, समरूप होगा। साथ में क्या बोला है, तथा परस्पर समरूप होते हैं। तथा परस्पर मतलब ये त्रिभुज और ये त्रिभुज भी आपस में कैसे होंगे, समरूप होंगे। तो यहां पर जो है हम लिख देते हैं सिद्ध करना है। तो सिद्ध करना है में तीन चीज आएगा। सबसे पहले क्या आ जाएगा, त्रिभुज ए बी डी, त्रिभुज ए बी डी मूल त्रिभुज यानी कि त्रिभुज ए बी सी के कैसा, समरूप। दूसरा ये वाला त्रिभुज, त्रिभुज बी सी डी, त्रिभुज बी सी डी ये भी मूल त्रिभुज ए बी सी के कैसा होगा, समरूप होगा। तीसरा परस्पर समरूप मतलब ये दोनों भी समरूप होंगे, त्रिभुज ए बी डी समरूप त्रिभुज बी सी डी। ये जो है तीन स्टेप में हमको सिद्ध करना है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि इसको सिद्ध करने के लिए हमको कोई रचना की आवश्यकता है या नहीं, तो उसको भी देख लेते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर तो रचना की आवश्यकता नहीं है। अब इसके बाद हम क्या करें, उपपत्ति। अब यहाँ पर जो है देखिए, सबसे पहले हमको क्या करना है, त्रिभुज ए बी डी यानी कि यह त्रिभुज ए बी डी और त्रिभुज ए बी सी, ये दोनों में जो है हमको सिद्ध करना है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं पहला करके, ठीक है। अगर हम त्रिभुज ए बी डी व त्रिभुज ए बी सी में लेते हैं, ए बी डी और ए बी सी अगर इसमें लिया जाए तो ये ए बी डी में ये जो है नब्बे अंश बनेगा और ए बी सी में ये नब्बे अंश बनेगा, तो दोनों जो है बराबर हो जाएंगे। तो यहां लिखेंगे कोण ए डी बी, कोण ए डी बी बराबर कोण ए बी सी, कोण ए बी सी। कारण क्या लिखेंगे, प्रत्येक समकोण।
ठीक, दूसरा नंबर देखते हैं कि अगर हम ये छोटा त्रिभुज ए बी डी को लिए हैं और बड़ा त्रिभुज ए बी सी को लिए हैं तो ये जो कोण है दोनों त्रिभुज में उभयनिष्ठ है, तो लिख देंगे कोण ए बराबर कोण ए और इसका कारण लिखेंगे उभयनिष्ठ। चूंकि यहां पर इन दोनों त्रिभुज में ए बी डी और ए बी सी में दो कोण को हम बराबर सिद्ध कर चुके हैं तो तीसरा तो ऑटोमेटिक बराबर होगा ही। चूंकि दो कोण को हम बराबर सिद्ध कर चुके हैं इसलिए हम यहां लिख देंगे कोण कोण समरूपता प्रमेय से, यहां पर कोण कोण समरूपता प्रमेय लगेगा और इसके द्वारा जो है ये त्रिभुज कैसे हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। त्रिभुज ए बी डी समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी और इसको जो है हम एक डाल देते हैं और साथ में ये सिद्ध भी हो गया। इसी का अगर हम दूसरा पार्ट लेते हैं, दूसरा पार्ट बोलने से त्रिभुज बी सी डी, ये बी सी डी त्रिभुज बी सी डी व मूल त्रिभुज ए बी सी में अगर हम लें तो यहां पर बी सी डी में लेंगे तो ये वाला कोण 90 अंश, इसको लिखोगे क्या, बी डी सी, कोण बी डी सी, और मूल त्रिभुज में ये वाला 90 अंश है तो यहां लिख देंगे कोण ए बी सी, यहां पर लिखा लिखना पड़ेगा प्रत्येक समकोण। ठीक है, अब यहां पे जो है अगर हम बी सी डी और ए बी सी को लेते हैं तो ये कोण कैसा हो जाएगा, उभयनिष्ठ हो जाएगा। तो लिख देंगे कोण सी बराबर कोण सी और इसका कारण क्या लिखेंगे, उभयनिष्ठ। ठीक, अब यहां पर अतः कौन सा प्रमेय लग गया, जो कि पहले वाले में लगाए थे, कोण कोण समरूपता प्रमेय, है ना। यहाँ पे दोनों त्रिभुज में दो कोण को हम बराबर सिद्ध कर चुके हैं तो कोण कोण समरूपता प्रमेय लगेगा और ये दोनों त्रिभुज यानी कि त्रिभुज BCD और त्रिभुज ABC कैसे हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। ये आपका दूसरा लिख दिया और साथ में लिख दिए सिद्ध। अब देखो यहां पर जो है ये तीसरा सिद्ध करना है, ये दोनों ABD और BCD ये दोनों भी आपस में समरूप होंगे। इसके लिए हम चाहें तो अलग से भी इसको सिद्ध कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल अलग से हमको सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं है। कारण क्या है, कारण ये है कि ये ABD जो है ABC के समरूप है, बी सी डी जो है ए बी सी के समरूप है। तो इन दोनों को अगर देखा जाए कि ये त्रिभुज ए बी सी जो है ए बी डी के भी समरूप, बी सी डी के भी समरूप, इसलिए ये दोनों भी आपस में कैसे हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो यहां पर हम लिख सकते हैं तीसरे के लिए समीकरण एक व दो से, समीकरण एक बोलने से ये हो गया, दो जो है ये हो गया। तो इन दोनों से अगर हम देखें तो त्रिभुज ए बी डी और साथ में त्रिभुज बी सी डी ये दोनों भी कैसे हो जाते हैं, समरूप हो जाते हैं। और इस प्रकार से आपका प्रमेय आठ जो है कंप्लीट होता है। तो यहां पर जो है आपका क्लियर हो जाता है। इसको जरा ध्यान देंगे, ये आपका त्रिभुज एक, त्रिभुज दो आपस में समरूप हैं, त्रिभुज एक मूल त्रिभुज के भी समरूप है, त्रिभुज दो ये भी मूल त्रिभुज के समरूप है। और इसका प्रयोग जो है हम प्रश्न को हल करने में करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।